गुड इवनिंग एवरीवन। तो आज हम डिस्कस करेंगे what is planning. Planning क्या है? बेसिकली जब भी हम अपना कोई टारगेट सेट करते हैं, हम अपना कोई गोल सेट करते हैं, तो हमें प्लानिंग की ज़रूरत पड़ती है। प्लानिंग क्या है? प्लानिंग एक मेथड है जिसे हम अपने गोल को अचीव करने के लिए लगाते हैं। लेकिन आज हम प्लानिंग को समझेंगे Economy के पर्सपेक्टिव से, क्योंकि ये जो टॉपिक है ये थोड़ा इकोनॉमिकल होने वाला है। तो प्लानिंग कैसी हो सकती है किसी भी इकोनॉमिक डिजायर्ड गोल को अचीव करने के लिए? तो सबसे पहला है planning is the process of thinking regarding the activities required to achieve a desired goal. मान लीजिए गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ने सेट किया है कि हमें इकोनॉमिक डेवलपमेंट करनी है, सोशल डेवलपमेंट करनी है, तो उसके लिए वो प्लान करेगी, प्लान करेगी, एक मेथड इंप्लीमेंट होगा। वो प्लान छः साल का भी हो सकता है, एक साल का भी हो सकता है, दो साल का भी हो सकता है। गवर्नमेंट को पता होगा कि अगर हम इस मेथड को लगाएँगे, अगर हम इस प्लानिंग से चलेंगे तो आने वाले कुछ सालों में हमें ये रिजल्ट मिलेगा, हमें इकोनॉमिक प्रोग्रेस देखने को मिलेगी। तो ये होती है प्लानिंग। लेकिन प्लानिंग भी बहुत टाइप्स की होती है। ये तो प्लानिंग की डेफिनेशन थी। अब किस तरह से सरकार जो है प्लानिंग कर सकती है Economy को प्रोग्रेस में लाने के लिए, तो सबसे पहले हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ प्लानिंग की कि कितनी प्लानिंग होती है। सबसे पहला है indicative planning, one by one हम सभी को डिस्कस करेंगे। दूसरा हमारे पास आता है comprehensive planning, third one is the structural planning, fourth one is the functional planning, fifth one is the centralised planning, sixth one is the decentralised planning and seventh one is the prospective planning. तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं Indicative Planning। Indicative Planning की जो शुरुआत थी, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बन जाता है। Indicative Planning जो है उसकी शुरुआत हुई थी फ्रांस में। Indicative Planning में क्या होता है? Indicative Planning में हम पब्लिक और प्राइवेट दोनों का कंट्रीब्यूशन देखते हैं। ज़्यादातर इसका जो इस्तेमाल है वो मिक्स्ड Economy में देखने को मिलता है। जैसे कि भारत जो है, भारत की मिक्स्ड Economy है, तो भारत का जो एट्थ फाइव ईयर प्लान था उसमें हमने इसे अडॉप्ट किया था Indicative Planning को। दूसरा ये है कि Indicative Planning में जो गवर्नमेंट होती है वो पूरी तरह से कोर सेक्टर्स के ऊपर फोकस करती है। कोर सेक्टर जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे हमारे भी एट कोर सेक्टर हैं, उनके ऊपर सरकार जो है फोकस करेगी। उसके बाद फ्यूचर ग्रोथ इसमें देखी जाती है कि अगर हम Indicative Planning के हिसाब से चलेंगे तो आने वाले समय में हमें कितना फ़ायदा मिलेगा। उसके बाद long टर्म स्ट्रेटेजिक विजन होता है, जैसे मैंने आपको बताया कि बहुत साल देखे जाते हैं इसमें कि दस साल में, पंद्रह साल में हमें इसका क्या रिजल्ट मिलेगा। उसके बाद कंज्यूमर प्रोड्यूसर ओरिएंटेड होता है, इसमें कंज्यूमर को भी ध्यान में रखा जाता है कि कंज्यूमर को कोई नुकसान ना हो, और जो प्रोड्यूसर होते हैं उनको भी ध्यान में रखा जाता है कि उनको भी कोई नुकसान ना हो। तो इस तरह की जो प्लानिंग होती है वो होती है Indicative Planning, जो कि ज़्यादातर हमें डेवलपिंग कंट्रीज़ में और मिक्स्ड इकोनॉमिक जो कंट्रीज़ होती हैं वहाँ देखने को मिलती है। दूसरा हमारे पास आता है Comprehensive Planning। Comprehensive Planning में क्या होता है कि जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती हैं उसे पूरी तरह से कंट्रोल किया जाता है स्टेट के द्वारा। जो भी रिसोर्सेज हमारे पास होते हैं, संसाधन हमारे पास होते हैं, स्टेट उसको अपने हिसाब से एलोकेट करती है। ज़्यादातर Comprehensive Planning जो है वो हमें सोशलिस्ट कंट्रीज़ में देखने को मिलती है।
उसके बाद हमारे पास आता है Structural Planning. Structural Planning में क्या होता है कि कुछ पुराने ओल्ड एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं कि एक पॉजिटिव वे में ग्रोथ जो होती है एक पॉजिटिव वे में होती है, वो कभी नेगेटिव वे में हम उसे नहीं देखते हैं। तो जो पुराने स्ट्रक्चर होते हैं उनको हमें रिप्लेस करने की ज़रूरत होती है। तो Structural Planning का सीधा-सीधा मतलब यही है कि जो ओल्ड एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर्स है उसको पूरी तरह से रिप्लेस कर दिया जाए न्यू स्ट्रक्चर, न्यू स्ट्रक्चर से। ये चीज़ें हमें ज़्यादातर डेवलपिंग कंट्रीज़ में देखने को मिलती हैं, क्योंकि डेवलपिंग कंट्रीज़ ग्रो कर रही हैं अभी, तो वहाँ पे जो ओल्ड स्ट्रक्चर्स होते हैं वो रिप्लेस होते रहते हैं। तो इस तरह की जो प्लानिंग होती है उस प्लानिंग को हम बोलते हैं Structural Planning. उसके बाद हमारे पास आता है फंक्शनल प्लानिंग। फंक्शनल प्लानिंग में हमें स्ट्रक्चर को चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, हम स्ट्रक्चर को रिप्लेस नहीं करते हैं, no need to change a structure. इसमें हम जो हमारा एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर है उसको ही मॉडिफाई करते हैं विद न्यू वर्जन, नए वर्जन के साथ, और उसी में ही सारा कुछ फंक्शन होता है, तो इसलिए इसे बोल दिया जाता है फंक्शनल प्लानिंग। उसके बाद हमारे पास आता है सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग। सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग में एक सेंट्रल प्लानिंग अथॉरिटी होती है जो सारा काम देखती है, जितनी भी पावर होती है वो सेंट्रल प्लानिंग अथॉरिटी के पास होती है। सेंट्रल प्लानिंग अथॉरिटी इसमें क्या करती है, कुछ टारगेट सेट करती है, कुछ उनकी प्रायोरिटीज़ होती है कि किस सेक्टर पे हमें फोकस करना है और किस सेक्टर पे हमें फोकस नहीं करना है। ये सारी चीज़ें सेंट्रल प्लानिंग अथॉरिटी देखती है, तो इसलिए इसे सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग कह दिया जाता है। इसकी जो अप्रोच होती है वो टॉप टू बॉटम अप्रोच होती है, यानी कि सबसे पहले सेंट्रल प्लानिंग अथॉरिटी, उसके बाद नीचे जितनी भी अथॉरिटीज़ होती हैं उसी हिसाब से टॉप टू बॉटम अप्रोच काम किया जाएगा, इसलिए इसे हम सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग कहते हैं। उसके बाद हमारे पास आ जाता है डीसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग, जो कि सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग का बिल्कुल उल्टा है। इसमें बहुत सारे जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं वो शामिल होते हैं प्लानिंग में, और मल्टी लेवल प्लानिंग होती है। अब जैसे मैंने आपको बताया कि बहुत सारे इंस्टीट्यूशन हैं तो डेफिनेटली मल्टी लेवल प्लानिंग होगी। इसमें बॉटम टू टॉप अप्रोच का इस्तेमाल होता है, यानी कि लोकल लेवल पे भी देखा जाएगा, रीजनल लेवल पे भी देखा जाएगा और टॉप लेवल पे भी देखा जाएगा। तो इसलिए इस तरह की जो प्लानिंग होती है उसे हम कह देते हैं डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग। उसके बाद हमारे पास आता है पर्सपेक्टिव प्लानिंग। पर्सपेक्टिव प्लानिंग में क्या होता है कि हम 15 से 20 से 25 से 30 40 साल की प्लानिंग कर लेते हैं कि 40 साल में हमें इस तरह का रिजल्ट चाहिए, लेकिन वो 40 साल की जो प्लानिंग है वो एकदम से नहीं होती है। पहले 5 साल सेट किए जाएँगे, जैसे हमारे भी 5 ईयर प्लान होते हैं, पहले 5 ईयर प्लान होगा, उसके बाद 10 ईयर प्लान होगा, फिर 15 ईयर प्लान होगा। इस तरह से हम जो इकोनॉमिक प्रोग्रेस है वो देखते हैं। तो लॉन्ग टर्म प्लानिंग होती है, इसलिए इसे पर्सपेक्टिव प्लानिंग कह दिया जाता है। तो आज हमने डिस्कस किया प्लानिंग के बारे में कि प्लानिंग क्या है, उसको हमने इकोनॉमिकल पर्सपेक्टिव से समझने की कोशिश की। और बहुत सारी जो कंट्रीज़ होती हैं, जैसे इंडिया है, चाइना है, जैसे सोवियत यूनियन था, तो इनका डिफरेंट पर्सपेक्टिव होता है, एक डिफरेंट तरीके से ये प्लानिंग करते हैं और जो गेन्स होते हैं, जो बेनिफिट होते हैं, उसको देखते हैं, फ्यूचरिस्टिक ग्रोथ को देखते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you.